मशहूर निर्माता निर्देशक बी.आर. चोपड़ा का आज जन्मदिन है। इनका जन्म 22 अप्रैल 1914 को पंजाब के लुधियाना शहर में हुआ। बी.आर. चोपड़ा का पूरा नाम बलदेव राज चोपड़ा था। फिल्मी पत्रिका सिने हेराल्ड में फिल्मों की समीक्षा लिखा करते थे बी.आर. चोपड़ा। उन्होंने विधवा पुनर्विवाह और वैश्यावृत्ति जैसी सामाजिक समस्या को अपनी फिल्मों का विषय बनाया। सुप्रसिद्ध पार्श्व गायिका आशा भोसले को कामयाबी के शिखर पर ले जाने का उनका अहम योगदान था। 1951 में फिल्म अफसाना निर्देशक के रूप में उनकी पहली फिल्म थी। 1955 में बी.आर. चोपड़ा ने बी.आर. फिल्म्स बैनर की स्थापना की। 1960 में फिल्म कानून के लिए सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का फिल्म फेयर अवार्ड मिला। 1980 में दूरदर्शन के लिए सीरियल महाभारत का निर्माण किया, जिसे अपार सफलता मिली। इस सीरियल ने अपना नाम Guinness Book of World Record में दर्ज कराया। बी.आर. चोपड़ा को 1998 में हिंदी सिनेमा के सर्वोच्च सम्मान दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 2001 में कला क्षेत्र के लिए पद्म भूषण से उन्हें सम्मानित किया गया। बी.आर. चोपड़ा ने फिल्म निर्माण के अलावा फिल्म बागबां और बाबुल की कहानी भी लिखी। नया दौर, कानून, वक्त, अफसाना, साधना, धूल का फूल, कानून, गुमराह, हमराज, इंसाफ का तराजू, निकाह, शोले, हमराज, गुमराह, धुंध इनकी प्रमुख फिल्में थीं। 94 वर्ष की आयु में मुंबई में 5 नवंबर 2008 को बी.आर. चोपड़ा का देहांत हो गया।